Good morning, good afternoon, good evening students. स्वागत है एक बार फिर से आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video के टाइटल और थंबनेल को पढ़कर आपको ये पता चल गया होगा कि आज की इस video में हम बात करेंगे Repeat Sentence के बारे में। video को समझना और समझाना आसान बनाने के लिए हम Repeat Sentence को तीन पार्ट में बांटकर पढ़ेंगे। इस video के पार्ट वन में सबसे पहले मैं बात करूंगा ऐसी एक मिस्टेक के बारे में जो आप सब जाने अनजाने में करते हैं and majority of time student को ये पता भी नहीं होता कि उनकी इस मिस्टेक की वजह से उनके कितने मार्क्स कम होते जा रहे हैं। video के पार्ट टू में मैं आपकी एक लंबे टाइम से चलने वाली प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको दूंगा। वो प्रॉब्लम ये है कि हमारा कंटेंट इसमें इंप्रूव नहीं हो पा रहा है। हम लगातार स्टक हैं Repeat Sentence में, बारह में से पाँच या छः वर्ड हम रिपीट कर पाते हैं, उससे ज़्यादा हम रिपीट नहीं कर पाते। तो उसको कैसे इंप्रूव करना है। video के तीसरे पार्ट में मैं एक क्विक टिप दूंगा आपको, जिसकी मदद से आप सब, चाहे आपका english का लेवल कितना मर्जी अच्छा हो या जितनी मर्जी खराब हो, आप सब Repeat Sentence में अराउंड 70 टू 80% स्कोर कर पाएंगे। जी बिल्कुल, आप सेवन बैंड के लायक Repeat Sentence बोल पाएंगे और वो भी बिना english के साथ उलझे, बिना english को समझे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video को। और video को समझने के लिए हम एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की हेल्प लेंगे हमेशा की तरह। तो आज हम बात करेंगे how to improve Repeat Sentence. जैसा मैंने आपको पहले बताया कि Repeat Sentence को समझने के लिए सबसे पहले हम तीन लेसन्स की बात करेंगे। तो पहला गोल्डन लेसन जो है वो ये है कि PTE स्पीकिंग की सबसे बड़ी मिस्टेक जो Repeat Sentence में बच्चे करते हैं वो मिस्टेक आखिरकार क्या है। तो देखिए, Repeat Sentence की मिस्टेक पता करने से पहले हमें थोड़ा सा ये पता होना चाहिए कि इसमें मार्किंग कैसे होती है, Repeat Sentence में हमें स्कोर किस चीज़ का मिलता है और कितना कितना मिलता है। तो बेसिकली Repeat Sentence में एक क्वेश्चन तेरह नंबर का होता है, थर्टीन मार्क्स का होता है, और वो तेरह नंबर तीन अलग अलग जगह से आते हैं। तीन नंबर आते हैं कंटेंट के, पांच नंबर प्रोनाउंसिएशन के एंड लास्ट में फाइव मार्क्स आते हैं फ्लुएंसी के। अब आपको ये भी पता होगा कि जो कंटेंट के तीन नंबर है वो लिसनिंग में जाते हैं, जो प्रोनाउंसिएशन एंड फ्लुएंसी का स्कोर है वो आपका स्पीकिंग में रहता है। मेरा आपसे सवाल ये है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या दस ज़्यादा होता है या तीन ज़्यादा होता है, तो आप क्या कहेंगे, दस बड़ा नंबर है या तीन बड़ा नंबर है? I guess आप सबको पता है, इतने समझदार हम सब हैं, ट्वेल्थ आपने पास की है, कि ये तो फिफ्थ क्लास वाले बच्चों को पता होता है कि ten is a big number and three जो है वो छोटा नंबर है। अब ये मैं आपसे क्यों पूछ रहा था, इसका रीज़न ये था कि अगर आपको ये पता है तो फिर क्यों हम सब तीन नंबर के पीछे भागते हैं और हम ये दस नंबर को खुद अपने, वो कहते हैं ना पैर पे कुल्हाड़ी मारना, सॉर्ट ऑफ कुछ वैसा ही है, हम खुद दस नंबर को लात मारते हैं और तीन नंबर के पीछे दीवाने हुए घूम रहे हैं। तो PTE की स्पीकिंग में Repeat Sentence में जो सबसे बड़ी मिस्टेक मैंने स्टूडेंट को करते हुए देखा है वो कुछ ऐसा है। मान लीजिए आप मुझे एक Repeat Sentence दें और वो Repeat Sentence कुछ ऐसा होगा कि there will be a conference here next summer on using the web for academic research.
अब आप अगर मुझसे एक्सपेक्ट करें कि क्या मैं सारा सेंटेंस रिपीट करूँगा, तो मैं ऐसा कभी नहीं करता। लिटरली मैं अपने रियल एग्जाम में जब भी बैठा होता हूँ तो मैं हमेशा इस चीज़ पे ध्यान देता हूँ कि कंटेंट पूरा बोलने के चक्कर में कहीं मैं अपनी प्रोनाउंसिएशन और फ्लुएंसी को ख़राब ना कर दूँ। और मेरी प्रायोरिटी हमेशा, आपका मुझे पता नहीं, पर मेरी प्रायोरिटी और मेरे कुछ अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स की प्रायोरिटी हमेशा फ्लुएंसी एंड प्रोनाउंसिएशन होता है। तो मैं इस सेंटेंस का आंसर जब भी करूंगा तो मैं इस चीज़ का ध्यान रखूंगा कि कंटेंट के नंबर बढ़ाने के चक्कर में कहीं मेरा प्रोनाउंसिएशन एंड फ्लुएंसी का स्कोर कम तो नहीं हो रहा। आप सबके साथ भी सेम यही मिस्टेक हो सकती है। तो जो सबसे बड़ी मिस्टेक मैंने बताया आपको, मिस्टेक नंबर वन, सबसे बड़ी मिस्टेक जो है वो ये है कि बच्चे क्या करते हैं, वो कंटेंट पे फोकस करते हैं, वो ये कोशिश करते हैं कि सारा सेंटेंस उनके मैं सारा रिपीट करूंगा, और वो कंटेंट के ऊपर फोकस करने के चक्कर में जो फ्लो है, बोलने की फ्लुएंसी है, उसको बिल्कुल खराब करते हैं। अब सवाल आ रहा होगा ये फ्लो क्या चीज़ होती है, फ्लो का मतलब स्पीड है या क्या है, तो उसके बारे में बात करते हैं। देखो फ्लो बनता है तीन चीज़ों से बेसिकली। सबसे पहली चीज़ है स्पीड। आप जब भी Repeat Sentence बोलें उसमें आपकी स्पीड स्लो भी होनी चाहिए और दूसरा इवन स्पीड होनी चाहिए। इवन का मतलब ये होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि Repeat Sentence का आधा पार्ट आपने काफ़ी फास्ट बोला था लेकिन टुवर्ड्स द एंड आप बहुत स्लो हो गए थे, या इसका उल्टा भी हो सकता है, शुरू में मैं बहुत धीरे बोल रहा था लेकिन एंड में जाके मैंने काफ़ी फास्ट बोलना शुरू किया। तो अगर आपकी स्पीड अनइवन होगी तो आपको Repeat Sentence में फ्लुएंसी का नंबर नहीं मिलेगा, that means कि आपका स्पीकिंग का काफ़ी बड़ा प्रोपोर्शन आपने खराब कर दिया। तो एक अच्छा स्टूडेंट वो है जो Repeat Sentence में कंटेंट पे फोकस नहीं करता, फ्लो पे फोकस करता है एंड फ्लो में भी स्पीड पे फोकस करता है। तो धीरे बोलें और एक कंसिस्टेंट स्पीड में बोलें। सेकंड चीज जो हमें फ्लो के लिए चाहिए वो ये चाहिए कि स्ट्रेस पे कॉपी करें। जैसा स्ट्रेस बोलने वाले ने बोला है, जैसे उसने बोला this is a huge problem in this country, तो अपने को भी ह्यूज प्रॉब्लम इस तरह से उसको कॉपी करना है। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि जैसे अपने बचपन में अपने छोटे भाई बहन को चिढ़ाने के लिए उनकी नकल करते थे ना, जैसे उसने बोला कि मुझे खाना नहीं खाना, तो मैं भी बोलूंगा मुझे खाना नहीं खाना, तो बिल्कुल अपने उसकी नकल करते हैं। ना केवल हम उसके वर्ड्स को रिपीट करते हैं बल्कि हम उसकी टोन को भी रिपीट करते हैं, हम उसके स्ट्रेस को भी रिपीट करते हैं। सिमिलरली PTE में Repeat Sentence में अच्छा स्कोर करने के लिए आपको वर्ड्स को तो रिपीट करना है, जितने कर पाए उतना अच्छा है, लेकिन आपको उसकी टोन को और उसके स्ट्रेस को भी रिपीट करना है। तो this is the second lesson. तीसरा पार्ट जो है फ्लो के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है ब्रेकडाउन। अब ये ब्रेकडाउन के बारे में हमने पहले भी एक दो बार बात की है। स्ट्रेस के ऊपर हम डेडिकेटेड video पहले बना चुके हैं, लेकिन ब्रेकडाउन के ऊपर अभी तक हमने video नहीं बनाई है। अगर आप लोगों ने स्ट्रेस वाली video नहीं देखी है तो मैं ऊपर आई बटन में video दूंगा और video को प्लीज़ जाके देख लेना, क्योंकि इस video से ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्ट्रेस है। अगर आपके पास स्ट्रेस नहीं है तो स्पीकिंग के किसी भी सेक्शन में आप अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे।
ब्रेकडाउन के ऊपर video पेंडिंग है, नेक्स्ट आने वाले कुछ लेक्चर्स में हम ब्रेकडाउन के ऊपर भी video बना के आपको देंगे। लेकिन अभी तक जो मुझे मोटा मोटा खेल यहाँ पे समझ आ रहा है वो ये है कि PTE के REPEAT SENTENCE में कंटेंट कम हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर हमारा फ्लो खराब हुआ तो हमारा स्पीकिंग में स्कोर नहीं आएगा। कंटेंट, अब कईयों के मन में यहाँ पे सवाल आता है कि सर कंटेंट खराब हो गया तो लिसनिंग में नंबर नहीं आएंगे। मेरे ख्याल से आप में से कईयों के मन में ये सवाल अभी भी आ रहा होगा, लेकिन देखो आप ये बात समझो कि लिसनिंग अभी बहुत दूर है। लिसनिंग के लिए एक पूरा डेडिकेटेड सेक्शन आपके पास पड़ा होगा, आप उसमें राइट फ्रॉम डिक्टेशन करेंगे, समराइज स्पोकन टेक्स्ट करेंगे, फिल इन द ब्लैंक करेंगे, तो तब आप अपनी लिसनिंग को बहुत इंप्रूव कर सकते हैं। अब कहीं ऐसा ना हो कि अभी स्टार्टिंग में पेपर शुरू हुए, अभी 10 मिनट भी नहीं हुए आपके REPEAT SENTENCE जब आपके सामने आते हैं और आप अभी लिसनिंग की चिंता करके बैठे हो जो बिल्कुल लास्ट में आनी है, और आप उसके चक्कर में उसको खराब कर लें जो अभी आपके सामने से जा रहा है। एक बार ये स्पीकिंग खत्म होगी तो उसके बाद स्पीकिंग को इंप्रूव करने का चांस आपको नहीं मिलेगा, लिसनिंग इंप्रूव करने के बहुत मौके आपको आगे मिलने वाले हैं। और दूसरी बात, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कह रहा कि हमें कंटेंट पे काम नहीं करना। इस video के पार्ट 2 में मैं आपको बताऊंगा कंटेंट को कैसे इंप्रूव करना है, लेकिन मैं आपको ये कह रहा हूं कि चाहे आपका कंटेंट बहुत अच्छा है, चाहे कंटेंट बहुत खराब है, किसी भी सिचुएशन में आप हैं, आपको अपना फ्लो नहीं छोड़ना। फ्लो हमेशा सुप्रीम रखना है, सबसे अच्छा रखना है। तो this was golden lesson 1। Golden lesson 1 को प्रैक्टिकली समझने के लिए एक एग्जांपल आपको मैं देता हूँ। दो स्टूडेंट का एग्जांपल अपने लेते हैं। इनमें से एक स्टूडेंट हार्ड वर्कर है और वो फोकस करता है कंटेंट के ऊपर, एक स्टूडेंट स्मार्ट वर्कर है और वो फोकस करता है फ्लो के ऊपर। आप इमेजिन करें कि 13 नंबर का एक क्वेश्चन मेरे सामने आया, सेंटेंस में दोबारा रिपीट करता हूँ। There will be a conference here next summer on using the web for academic research. अब जो हार्ड वर्कर है वो पूरा कंटेंट बोलने की कोशिश करता है, वो कुछ ऐसे बोलेगा, there will be the conference in the summer is the very beneficial for the international, कुछ ऐसा उसने किया। और जब ये पूरा कंटेंट बोलने की कोशिश कर रहा था तो आपने नोटिस किया होगा कि ये बार-बार बीच में रुक रहा था, फंबल आ रहे थे, स्पीड इसकी अनइवन थी, बीच में पोजेस भी आए कई बार। तो इस बच्चे को कंटेंट में भले ही 2 नंबर मिले हों, लेकिन डेफिनेटली ये बच्चा जो अपना फ्लुएंसी है और प्रोनाउंसिएशन है उसमें भी दो-दो नंबर पे आ गया। 5 नंबर ये नहीं कर सकता, मे बी 2 number in fluency, 2 in fluency and 2 in pronunciation. So total इस स्टूडेंट ने 13 में से 6 मार्क्स अचीव किए। अब दूसरी तरफ चलते हैं, हमारा स्मार्ट वर्कर, हमारा शेर ये पेपर देने गया है। इसको जब ये सेंटेंस सुनता है तो ये उस सेंटेंस को रिपीट करता है, there will be a conference here next summer is beneficial for the computer and the laptop. अब जब इस ये कुछ बोल रहा है, आपके मन में आएगा कि ये क्या कंप्यूटर लैपटॉप ये क्या बोल रहा है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि ये जो स्मार्ट वर्कर है ये फिर भी अपने कंटेंट में शायद 1 नंबर स्कोर करेगा क्योंकि इसने उतना कंटेंट नहीं बोला था, लेकिन इसकी फ्लुएंसी में 5 मार्क्स हैं और इसके प्रोनाउंसिएशन में 5 मार्क्स हैं। तो ये स्टूडेंट 13 में से कुल मिला के 11 मार्क्स लेके आएगा।
अब आप समझ सकते हैं कि हार्ड वर्कर ने ज़्यादा मेहनत की लेकिन फिर भी तेरह में से छः नंबर आए, स्मार्ट वर्कर ने कम मेहनत की लेकिन फिर भी तेरह में से इलेवन मार्क्स आए। तो this is something that I want. मैं चाहता हूं कि आप सब भी कंटेंट पे काम करें, लेकिन कंटेंट से पहले फ्लुएंसी पे काम करें, प्रोनाउंसिएशन पे काम करें। जब ये दोनों ठीक हो जाएं फिर कंटेंट पे काम करेंगे। तो इसी के साथ हमारा गोल्डन लेसन वन खत्म होता है। गोल्डन लेसन वन में मैंने आपको ये बताया है कि रिपीट सेंटेंस में चाहे आपका लेवल जैसा मर्जी है, लेकिन ये मिस्टेक कभी मत करना कि कंटेंट अच्छा करने के चक्कर में, ज़्यादा वर्ड्स रिपीट करने के चक्कर में आप अपना फ्लो खराब कर रहे हैं, आप बीच में रुक रहे हैं, आप अटक रहे हैं, आप डरे हुए से फील हो रहे हैं, आपको हेजिटेशन हो रहा है। अगर आप ये चीज़ें कर रहे हैं तो आपका स्पीकिंग का स्कोर 55, 56 से ऊपर नहीं आ पाएगा। अब बात करते हैं हमारे सेकंड चैलेंज के बारे में। सेकंड चैलेंज में हम सबसे बड़ी दिक्कत का सामना करते हैं, वो दिक्कत ये है कि बहुत एफर्ट करने के बावजूद भी हमारा कंटेंट का स्कोर इंप्रूव नहीं होता। तो कंटेंट का स्कोर मतलब कि हम वर्ड्स कम याद रख पाते हैं, बारह में से पांच वर्ड या चार वर्ड हम याद रख पाते हैं। तो इस मेथड को, जो मेथड मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, इस मेथड का बेसिकली जो मेन पर्पज़ है वो यही है कि कम से कम टाइम में हमारा जो कंटेंट है उसको बड़ी तेज़ी से बूस्टअप करना है। तो मैं खुद इस मेथड को यूज़ करता था जब मैं अपनी कोचिंग करता था, मैं खुद स्टार्टिंग अर्ली डेज में PTE की तैयारी कर रहा था, तब मैं इस मेथड को यूज़ करता था। इस मेथड में आपको करना क्या है, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले इसका नाम सुनते हैं, तो नाम है इसका इलपाल मेथड। इलपाल का मतलब दो वर्ड्स हैं, इलिटरेट एंड पाल। पाल का मतलब होता है दोस्त आपका। इस मेथड में हमें करना क्या है, आप ऐसा इमेजिन करेंगे कि आप किसी एक ऐसी कंट्री में चले जा चुके हैं जहां पर सिर्फ इंग्लिश बोली जाती है। फॉर एग्जांपल आप यूके या ऑस्ट्रेलिया चले गए हैं और वहां पर आप अपने साथ अपने एक फ्रेंड को भी लेके गए हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि आपका जो फ्रेंड है वो बिल्कुल इलिटरेट है, उसको इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती है। और अब आपकी जिम्मेदारी है कि जो भी आपसे इंग्लिश में बात करता है, आप उस इंग्लिश की पूरी बात को ट्रांसलेट करके अपनी मदर टंग में अपने फ्रेंड को बताते हैं। वेदर आपकी मदर टंग पंजाबी है, हिंदी है, गुजराती है, व्हाटएवर, आप उसको बताते हैं कि सेंटेंस सामने वाले ने जो बोला था उसका मतलब क्या है। अब मैं कैसे करता था, मैं आपको इमेजिन करवाता हूँ। मैं अपने लैब में बैठा हूँ और मैंने हेडफोन पहन रखे हैं और मैं पहला क्वेश्चन प्ले करता हूँ, मैं उसको सुनता हूँ, पूरा सेंटेंस इंग्लिश में होगा। सुनने के बाद मैं उसका आंसर इंग्लिश में नहीं करता, मैं रिपीट सेंटेंस को रिपीट नहीं करता, लेकिन मैं इमेजिन करता हूँ कि अगर मेरे साथ वाली चेयर पर मेरा फ्रेंड बैठा होता तो मैं उसको पंजाबी में क्या बताता कि ये सेंटेंस में क्या कहा गया था। मैं ऐसा पहला सेंटेंस रिपीट करता हूँ। अगर मुझे पहली बार में सारा समझ आए तो वेल एंड गुड है, नहीं तो मैं दोबारा प्ले करूंगा उस सेंटेंस को, दोबारा समझूंगा कि क्या था, फिर मैं अपने फ्रेंड को बताऊंगा। मेरे पास मैक्सिमम तीन अटेम्प्ट्स हैं और मैं तीनों अटेम्प्ट्स का अक्सर यूज करता था शुरुआत में, क्योंकि मुझे सेंटेंस समझ नहीं आता था।
फिर धीरे धीरे क्या हुआ, मैंने देखा कि मेरे ब्रेन को भी कहीं ना कहीं ये समझ आने लगा कि यार अगर मैं पहली बार में नहीं समझता तो ये मुझसे तीन बार ये क्वेश्चन करवाता है, तो इट्स बेटर है कि अपने इसको पहली बार में समझ के बता देते हैं। आपको शायद ये थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि रिपीट सेंटेंस में आप कंटेंट बढ़ाने पे काम तो कर रहे हैं, लेकिन आपका कंटेंट की तरफ ध्यान ही नहीं है। आपका ध्यान कुछ वर्ड्स को पिक करने पे होता है, लेकिन इस मेथड में आप मजबूरन सेंटेंस के मीनिंग को समझने पे फोकस करेंगे और जब आप सेंटेंस का मीनिंग समझने लग गए एक बार, तो उसके बाद आपके लिए there is no coming back. इसके बाद आपका स्कोर कभी भी कम नहीं हो सकता कंटेंट में, क्योंकि आपको मीनिंग समझ आ रहा है। तो बेसिकली इस मेथड ने मेरी और मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स की बहुत हेल्प की है कंटेंट का स्कोर इंप्रूव करने में। हम करते क्या हैं, हम सेंटेंसेस प्ले करते हैं अराउंड थर्टी सेंटेंसेस, ज़्यादा नहीं करने, एक बार में तीस सेंटेंस करेंगे, उसके बाद ब्रेक लेंगे, फिर इवनिंग में टाइम मिला तो दोबारा कर लिया, दिन में एक बार भी किया तो बहुत है ये। तो तीस सेंटेंस को प्ले करना है, इनको ट्रांसलेट करके बताना है साथ वाले को। जब आपको सारा सेंटेंस समझ आ जाए फिर फाइनली एक बार और प्ले करेंगे और अब की बार उसको रिपीट करेंगे। जब आप ये करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका कंटेंट हंड्रेड परसेंट है। मे बी कईयों को लगेगा सर तीन तीन बार मैं प्ले करूंगा फिर तो हो ही जाएगा अपने आप हंड्रेड परसेंट, लेकिन धीरे धीरे ये तीन बार से दो बार होता है और दो बार से एक बार में होता है। तो ये उन बच्चों के लिए जिनको PTE में सेवन ईच करना है या एट ईच करना है, तो आपको कंटेंट बढ़ाना पड़ेगा। जिनका टारगेट सिक्सटी तक का है, फिफ्टी एट तक का है, आपको कंटेंट नहीं चाहिए। ट्रस्ट मी, अगर आप तीन या चार वर्ड भी उठाते हैं तब भी रिपीट सेंटेंस में आपका स्कोर बहुत अच्छा आ सकता है। तो ये था हमारा इलपाल मेथड। अब आगे चलते हैं हमारा आखिरी रूल जिसको हम कहते हैं गोल्डन लेसन थ्री। इस लेसन में मैं बात करूंगा एक ऐसी छोटी सी ट्रिक के बारे में जिसकी मदद से आप सब PTE में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, रिपीट सेंटेंस में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है कि जब भी रिपीट सेंटेंस आए तो ये लालच में ना पड़े कि मुझे सारा सेंटेंस रिपीट करना है। अगर आपको टारगेट आपका 65 के आसपास का है तो आप ये डेफिनेटली कर सकते हैं कि आप उस पूरे रिपीट सेंटेंस में से केवल चार वर्ड्स को पिक करते हैं। जी बिल्कुल, ओनली चार वर्ड्स आपको पिक करने हैं, बट ये चार वर्ड्स सीक्वेंस में होने चाहिए। मेक श्योर कि ये चार वर्ड कंटिन्यूस हैं, सीक्वेंस में है। जैसे मान लो एक सेंटेंस आया जिसमें उसने कहा कि the next semester will be scheduled on the second of August, तो मैं the next semester will be, तो मैंने चार वर्ड ये सीक्वेंस में उठाए हैं। अगर मैं चार वर्ड सीक्वेंस में उठा पाता हूँ तो that means कि मैं अपने रिपीट सेंटेंस में अराउंड सेवेंटी परसेंट स्कोर कर सकता हूँ। अब करना क्या है वो इस लेसन में सीखेंगे। तो मैं बेसिकली क्या करता हूँ, सेंटेंस उठाता हूँ और सेंटेंस के बिल्कुल लास्ट में मैं फिक्स लाइन को यूज करता हूँ। जो फिक्स लाइन हम ऑक्सफोर्ड में यूज करते हैं वो है is beneficial for international students. ये लाइन में पिछले लगभग साढ़े तीन चार साल से हम यूज करते आ रहे हैं और हर बार इससे बहुत अच्छे स्कोर आते हैं। लेकिन आप में से कईयों के पास इसके अलावा भी कुछ फिक्स लाइंस हो सकती हैं। एक कॉमन सवाल जो मुझसे पूछा जाता है वो ये कि सर क्या मैं ऐसी कोई लाइन यूज कर सकता हूँ, छोटी सी स्वीट सी, I am very happy. तो देखो मेरा इसमें आंसर है कि आप ऐसी लाइन ना यूज करें तो ज्यादा बेटर है। इसके पीछे कारण क्या है देखिए, पहला और सबसे बड़ा कारण ये है कि ये बहुत छोटा सेंटेंस है और बहुत इजी सेंटेंस है, तो जब आप इसको बोलेंगे तो आपकी स्पीड इसमें बहुत फास्ट होगी। एंड Repeat Sentence में जो कंटेंट आप पिक करेंगे सेंटेंस में से, उसमें आपकी स्पीड इतनी फास्ट नहीं हो सकती। तो जैसे मैं इमेजिन कर रहा हूँ कि आप कुछ ऐसा बोलेंगे, there will be a conference is I am very happy. तो now the thing is कि पहले चार वर्ड आप ऐसे बोल रहे थे बिल्कुल बैलगाड़ी की रफ्तार में, बिल्कुल धीरे धीरे, और अचानक से जब I am very happy आया तो आपकी स्पीड अचानक से बुलेट ट्रेन वाली हो गई है। तो यहाँ पे कोई भी सॉफ्टवेयर बड़ी आसानी से आपको ये, कोई भी सॉफ्टवेयर बड़ी आसानी से समझ सकता है कि आपने क्या किया, यहाँ पे फिक्स लाइन को यूज किया है। तो इस चीज से हमें बचना है, हमें ये अवॉइड करना है, हमें अनइवन स्पीड से बचना है। मैंने आपको क्लास की स्टार्टिंग में बताया था। तो अनइवन स्पीड से बचने का सिंपल ट्रिक क्या है कि आप जानबूझ के एक ऐसी लाइन हम इसमें ऐड करते हैं जो थोड़ी सी मुश्किल है, थोड़ी टफ है, इसमें बड़े-बड़े वर्ड्स हैं, इनको बोलने के लिए आपको धीरे बोलना पड़ेगा। तो आपका पहले स्टार्टिंग वाला कंटेंट भी धीरे होता है और उसके बाद जब आप ये वाली लाइन पढ़ते हैं तो ये भी थोड़ी धीरे होती है, जिस वजह से आपकी स्पीड जो है वो इवन स्पीड हो जाती है और इवन स्पीड पे हमें बहुत अच्छा स्कोर मिलता है। तो this is why हम ये वाली लाइन को रेकमेंड करते हैं। आप कोई भी सेंटेंस के पहले चार या आखिरी चार या कहीं से भी चार वर्ड सीक्वेंस में उठाएँ और उसके बाद आप बोलेंगे is beneficial for international students, there will be a conference is beneficial for international students. तो ये लाइन आप लास्ट में ऐड करेंगे। प्लीज मेक श्योर इसमें दो गलतियां ना हो। पहला, is beneficial से पहले पोज नहीं आना चाहिए। सेकंड, आपका जो कंटेंट है और आपकी जो फिक्स लाइन है इनकी स्पीड बराबर होनी चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि कंटेंट की स्पीड बहुत कम है और फिक्स लाइन की स्पीड बहुत ज़्यादा है। अगर आप कुछ ऐसी मिस्टेक करेंगे तो आपको अच्छा स्कोर नहीं मिलेगा। फिलहाल Repeat Sentence के बारे में तीन बातें हमने खत्म की हैं। इस पूरी क्लास में हमने ये देखा कि Repeat Sentence में कंटेंट के पीछे भागने वाले हमेशा मात खाते हैं, लेकिन कंटेंट के पीछे भागना है तो उसका एक वे मैंने आपको बताया था, इलपाल मेथड। आज के इस video में हम रखेंगे इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेक श्योर कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। PTE स्पीकिंग में और कौन-कौन सी मिस्टेक्स हम करते हैं उसके बारे में कुछ वीडियोस मैं अभी इस video के अंत में आपको शो कर दूंगा। प्लीज़ उन वीडियोस को भी देखें सो that आप वो मिस्टेक ना करें। Thank you very much.